दोस्तों, हेयर ट्रांसप्लांट के बाद कुछ लोगों को माथे पर और आंखों के नीचे swelling आने का डर होता है। आज के वीडियो में हम बात करेंगे उन पांच टिप्स के बारे में जिसको अपनाकर आपको हेयर ट्रांसप्लांट के बाद swelling नहीं आएगी। बने रहिए मेरे साथ इस वीडियो में। पहली टिप, एलिवेट हेड। दोस्तों, जब आप हेयर ट्रांसप्लांट के बाद रेस्ट करते हैं या सोते हैं तो आपको अपने सिर को ऊंचा रखना है। आपको अपने हेड को एलिवेट डायरेक्शन में रखना है, ऊंचा उठाकर रखना है। सिर ऊंचा रहने की वजह से आपको swelling आने का डर खत्म हो जाएगा। दोस्तों, जब हम लेटते हैं बैक के बल यानी अपनी कमर के बल लेटते हैं और सिर को ऊंचा रखते हैं तो swelling आगे को नहीं आती, forehead और अंडर आईज के नीचे swelling आने का डर खत्म हो जाता है। इसलिए हेयर ट्रांसप्लांट के बाद जब भी आप रेस्ट करें या सोने को जाएं तो कमर के बल सोएं और अपने सिर को ऊंचा रखें। दूसरी टिप, कीप हाइड्रेटेड। दोस्तों, पानी का एक बहुत बड़ा रोल होता है हमारे शरीर के अंदर। जब आप अपना हेयर ट्रांसप्लांट करवा लें तो उसके बाद कम से कम पंद्रह दिन तक आपको खूब पानी पीना है, लगभग तीन से चार लीटर हर रोज। सात से आठ गिलास पानी मिनिमम आपको पर डे कंज्यूम करना है। पानी पीने से आपको swelling आने की संभावना बहुत कम हो जाएगी। तीसरी टिप, ईट पाइनएप्पल। दोस्तों, पाइनएप्पल यानी अनानास के अंदर एंटीऑक्सीडेंट्स बहुत सारी मात्रा में होते हैं। इसके अंदर एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज होती हैं। ये फ्री रेडिकल को दूर करने में बहुत हेल्प करता है। तो शरीर के अंदर जितने भी इन्फ्लेमेटरी प्रोसेसेस होते हैं वो सब इसके खाने से कम हो जाते हैं। यानी यदि हम पाइनएप्पल का ज़्यादा मात्रा में इस्तेमाल करते हैं तो शरीर के अंदर swelling आने की संभावना खत्म हो जाती है। तो इसलिए ट्रांसप्लांट के बाद आपको पाइनएप्पल डेली कंज्यूम करना है। चौथी टिप, टेक स्टेरॉइड्स। दोस्तों, ट्रांसप्लांट के बाद आपका डॉक्टर आपको कुछ दिन के लिए दवाइयाँ प्रिस्क्राइब करता है जो आपको इन्फेक्शन और सूजन से बचाने का काम करती हैं। उन दवाइयों के अंदर वो आपको स्टेरॉइड भी रेकमेंड करता है। उन स्टेरॉइड के खाने से आपको सूजन आने की संभावना कम हो जाती है या बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। तो दोस्तों, आपको सूजन ना आए उसके लिए पाँच दिन स्टेरॉइड का सेवन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और पांचवी टिप है डू आइसिंग. दोस्तों, बर्फ़ के चमत्कार को आप जानते ही हैं, ये सूजन को कम करने में बहुत हेल्प करता है। जब ट्रांसप्लांट के बाद forehead और अंडर आई पर सूजन आ जाती है तो बर्फ़ से काफ़ी मदद मिल सकती है। ये सूजन आमतौर पे तीसरे दिन से लेकर पाँचवें छठे दिन तक आती है। जैसे ही आपको सूजन का पहला साइन दिखाई दे माथे के ऊपर या आंखों के नीचे, आप सूजन वाली जगह पर हर एक घंटे के बाद 10 मिनट के लिए बर्फ़ से टकोर करें। दोस्तों, यदि आप हर घंटे 10 मिनट के लिए आइसिंग करेंगे तो आई हुई सूजन खत्म होना शुरू हो जाएगी। तो दोस्तों, यदि आप चाहते हैं ट्रांसप्लांट के बाद swelling से बचना तो ये पांच टिप्स आपके लिए बहुत कारगर सिद्ध होंगी।